हमारे चैनल के संग बने रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बैल आइकन को दबाएं हमारे लिए टेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए हेलो फेंड्स मेरा नाम है वीर और आप देखरें डाउट क्लियर आज हम लोग MS Word में दूसरा टैप पढ़ने जा रहे हैं आपको अन्दर जितने भी ग्रूप आते हैं जैसे क्लेब बोर्ट फॉंट पैराग्राफ स्टाइल ग्रूप वगएरा वगएरा हम लोगों ने पहले पढ़ लिया तो आज हम लोग insert tab की तरफ बढ़ते हैं जो home tab के बिल्कुल just bugle में हैं आपको इसक्रीन पे दिख रहोगा जैसे कि हमने दिखा दिया है कि insert tab जो है paragraph ग्रुप वगरा थे जैसे कि home tab के अंदर वैसे ही insert tab के अंदर कौन कौन से ग्रुप हैं और वो क्या क्या काम करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और जानते हैं कि insert tab क्या होता है देखिए होम tab में जो हम लोग पढ़ रहते तो उसमें कई सारे groups आये थे उन सब groups के बारे में हम लोग ने जिक्र कर लिया था पिछली वीडियो अगर आप लोग ने नहीं देखिए तो प्लीज जाईए और उन सारी वीडियो को देखिए और उसके बाद आप insert tab भी देख सकते हैं औ और insert tab में क्या है कि कुछ groups हैं जिनके अलग-अलग काम है और जो home tab से बिलकुल अलग-अलग work रखते हैं ठीक है और इनका अलग-अलग speciality है ठीक है तो insert tab ऐसे होता क्या है insert tab हमारे जो open documents हैं जिस पे हम लोग work कर रहे होते हैं उस पे कोई भी चीज insert कराना insert कराना मतलब कोई भी चीज हमारी है बाहर किसी file में किसी भी location में हमारी वो कुछ भी रखा हुआ है तो उसको हम लोग अपने document में insert करवा सकते हैं मतलब ला सकते हैं या फिर जो default में दिये हुए हैं MS Word में कुछ चीजे उनका हम लोग use कर सकते हैं अपने documents को और अच्छे स arrange करने में हम लोग इनका use करते हैं ठीक है तो insert tab के अंदर हमारे कुछ groups आते हैं insert tab के अंदर हमारे सबसे पहले group आता है जो होता है हमारा page अब देख guidannah की बात कर लेते हैं कि page क्या होता है page group में सबसे पहले हम लोग को मिल जाता है cover page जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कोई भी document हम लोग बनाते हैं तो उसका cover लगाना जरूरी होता है या फिर हम लोग किसी भी document का cover बनाना चाहते हैं तो हम लोग इस cover page की मदद से कर सकते हैं ठीक है जैसे कि हम लोग हमने कुछ दिखा दियें default में जो cover page लगे हुए हैं वैसे आप customize भी कर सकते हैं और अगर आप customize नहीं करना चाहते तो इनी में से ही कोई भी choose करके अपने आप अपने document पे लगा सकते हैं cover page के बाद हमारा दूसरा option है blank page blank page नाम से बता चल रहा है blank ठेक है तो blank का मतलब होता है खाली अगर हम लोग किसी भी document पे काम कर रहे हैं और हमें अगर किसी भी blank page की जरूरत है तो हम लोग इस option पे click करके हम अपने एक blank page को create कर सकते हैं और अपने document में add कर सकते हैं और cover page के बाद हम लोग को एक दूसरा option मिलता है जिसका नाम होता है break page जैसे कि हम लोग जानते हैं कि break का मतलब होता है बीच से किसी भी चीज को तोड़ देना ठीक है तो अगर हम लोग किसी भी document पे काम कर रहे हैं और हम लोग चाहते हैं कि यहां से page जो है वो break हो जाए मतल बढ़ते हैं जो की है हमारा table table का सीधा सा form या सीधा सा काम है कि हमें table provide कराना हमारे document में हमारे open document में किसी भी तरीके का table provide कराना जो भी हम लोग चाहें ठीक है तो कुछ option हमें default में कुछ tables हमें default में दिये होते हैं हम उनी का ही use कर सकते हैं कितना भी बड़ा हम लोग इसमें स चूज़ कर लें ठीक है और चूज़ करके हम अपने table को अराम से arrange कर सकते हैं और उसमें अपना data भर सकते हैं ठीक है अब इसके बाद हमें उसके नीचे ही कुछ option मिल जाते हैं जो कि हमारे हमारे document को और भी अच्छे से arrange करने के काम आते हैं ठीक है तो अब उसी में हमें नीचे insert table मिल जाती है, draw table मिल जाती है, excel spreadsheet मिल जाती है, excel की spreadsheet आप जानते हैं अगर आपने कभी भी excel में काम किया होगा तो excel में जो sheet हमें मिलती है वो एक spreadsheet कहलाती है और इसके बाद हमारा quick table होते ह जो बने बनाए हमें table मिल जाते है, quick table जैसे हमारे day, month और calendar और इन सब का जैसे हम लोग use करते है एक table के form में, उसमें हम लोग अपना data बढ़ते हैं, जैसे result वगएरा, तो quick table में हम लोग को direct ही हमें calendar मिल जाता है, और भी कई सारी चीज़े हमें मिल जाती है, जिनको हमें बन group complete हो चुका है, और दूसरा हमारा tables group जो है, वो complete हो चुका है, अब हम लोग अपने तीसरे group की तरफ बढ़ते हैं, जो की है illustration group, इसमें हमें 5 option देखने को मिल जाते हैं, जिनको हम लोग slides की मदस से समझेंगे, ठीक है, तो अब हम लोग अपने slides की तरफ बढ़ते हैं, और slides क मदस से हम लोग इसको बहुत ही अच्छे से समझेंगे, illustration group में हमें 5 option देखने को मिल जाते हैं, जिसमें की पहला है pictures, और दूसरा है clip art, तीसरा है हमारा shapes, और चौथा है हमारा smart art, और पांच हो है हमारा chart, ठीक है, तो इन चीजों को हम लोग sheets की मदस से समझेंगे, ठीक है, यह PPT की slides है, और इन slides की मदस से हम लोग इसको बहुत ही अच्छे से समझेंगे, तो देखें इसमें क्या लिखा है, कि this option is used to insert image and pictures on the open document, it can insert the pictures located anywhere in the system, ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि अगर हम लोग को कोई भी type की picture insert करानी है हमारे open document में, तो हम लोग इसको बड़े ही आसा मतलब क्या है कि यहां पर insert करवा सकते हैं, अपने किसी भी document, अपने किसी भी location से, अपने system की किसी भी location से, हम लोग अपनी कोई भी image जो है, वो हम अपने document में insert करवा सकते हैं, इसके बाद आता है हमारे clipart, clipart का हमारा काम क्या होता है, these are the image present in MS office, ठीक है, और and these images can be inserted by this option, मत मतलब क्या है कि हमारे MS word में कुछ images जो होती हैं, वो default में पड़ी होती हैं, ठीक है, जो एक sticker के रूप में या image के रूप में आप कह सकते हैं, पड़ी होती हैं, जिनका use हम लोग अपने document में use करने के लिए करते हैं, ठीक, तो इसकी मदद से हम लोग, अगर हमें कहीं भी image नहीं मिल रही है, तो हम अपने local में ही, मतलब अपने MS office में ही, इसका use करके, हम MS office की images को अपने document में use कर सकते हैं, और भी अब हमारा आगया है तीसरा option, जो की है shapes, देखिए shapes जो है, वो इसमें, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें कई सारे shapes होते हैं, जिनका use हम अगर कुछ भी content लिखना चाहें, तो इसके अंदर हम लोग कोई भी content लिख भी सकते हैं, ठीक है, ये auto generated shapes होते हैं, ये default में दिये होते हैं, हम लोग को बस अपना shape choose करना होता है, और choose करके उसको अपने document में insert करा लेना होता है, और insert कराने के बाद हम उस पर आगर right click करेंग अपने shape में, shape में right click करने के बाद हमें option मिलता है, जिसमें आता है add text का, उस पर जब लोग क्लिक करते हैं, तो हमारा जो text होता है, वो उस पर बहुत ही आसानी से लिखता चला जाता है, और फिर वो text उस shape के बाहर नहीं जाता है, उस shape के अंदर ही रहता है, ठीक है, तो इस shapes का काम होता है, अगर किसी भी type की image या किसी भी type का हमारा text जो है, वो उस shapes में लिखने का, ठीक है, इसके बाद हमारा आता है fourth option, fourth option एक बहुत ही अच्छा option है, जिसका नाम है smart art, इसका काम क्या होता है, मान लिजे मेरे पास कई सारे types हैं, मतलब एक हमने heading लिखी उसके अंद example दिया है, like cycle order और hierarchical order जो है, वो हमें इसमें दिया हुआ है, ठीक, तो इसका काम क्या होता है, जैसे मान लिजे मेरा एक कोई भी heading है, उसके अंदर कुप सारे और सब heading हैं, मतलब उसके types हैं, तो इसको वो एक tree के हिसाब से और एक ascending और descending order में एक graph की मदद से बहुत ही अच chart, इसमें क्या होता है, जो भी हमारा data होता है, वो एक graphical format में हमें represent कराने के काम आता है, और इसके कुछ types होते हैं, जैसे की column chart, bar chart, pie chart, line chart, ठीक है, ऐसे और भी कुछ types होते हैं, जो हमें क्या गयाते हैं, हमारे data को represent करने में useful होते हैं, ये सिर्फ हमारे data को, हमारे जो भी text हो जो को एक graph के format में represent करने में help करता है अब देखिए यह मैं यहाँ पे सिर्फ theory ले रहा हूं अगर आपको practical जानना है तो practical in theories के बाद मैं मैं लूँगा ठीक है और शायद एक ही दो practicals में मैं सारा का सारा उसी में ही cover कर दूँगा और इसके बाद मैं आपको इसी में ही in theories के complete हो कैसे बनाया जाता है इन सबकी एक अच्छी सी पूरी tutorial दूँगा अपने system बैठ के तो आप इन पूरी series को पूरे अच्छे से देखिए और I hope आपको यह video पसंद आई होगी अगर इस video से related कोई भी problem आपको आती है या आप कोई suggestion देना चाहते हैं और अगर आपको किसी और topic पर वीडियो चाहिए जो आप चाहते हैं कि आप इसमें अच्छे से हमको बता तीजे study करके तो मैं उसके बारे में भी study करके आपको बता दूँगा बहुत ही अच्छे से तो अगर आपको वीडियो पसंद दो तो आप अपने friends के साथ इनको share करिएगा इस पूरी playlist को share और हमारी पूरी playlist को अच्छे से देखिएगा और आप इस वीडियो को like करके भी जाएंगे थैंक यू